Welcome to computer class. आज की क्लास में हम आपके chapter number four introduction to M S Office के थ्री क्वेश्चन आंसर्स रीड करने वाले हैं। मैंने आपको चैप्टर नंबर फोर कंप्लीट करवा दिया है। अब हम उनके क्वेश्चंस को करने वाले हैं। What do you understand by M S Office? Question number one, what do you understand by M S Office? आप एम एस ऑफिस के बारे में क्या समझते हैं? इसके आंसर में हम लिखेंगे Microsoft Office is a collection of software developed by Microsoft. It is widely used in office and education environment to create, edit documents, spreadsheet and presentation. MS Office आपका क्या होता है? ये कलेक्शन होता है आपके सॉफ्टवेयर का, मतलब आपके माइक्रोसॉफ्ट में जितने भी सॉफ्टवेयर्स होते हैं, सॉफ्टवेयर क्या चीज़ें होती हैं मैंने आपको ऑनलाइन क्लास में भी समझाया था, जो हमारे कंप्यूटर के अंदर होती हैं, जिन्हें हम तोड़ मरोड़ नहीं सकते और ना ही उन्हें हम छू सकते हैं। It is widely use in office, मतलब यह ऑफिस और एजुकेशन इन्वायरमेंट। एजुकेशन इन्वायरमेंट क्या होता है आपके शिक्षा का क्षेत्र, और ऑफिस क्या होता है आपके कार्यालय। वहाँ पर ये बहुत ज़्यादा वाइडली मतलब एक लार्ज लार्ज टाइम पे, मतलब बहुत ज़्यादा समय पर यूज़ किया जाता है। किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है? डॉक्यूमेंट्स बनाने के लिए, स्प्रेडशीट्स बनाने के लिए और प्रेजेंटेशन बनाने के लिए। इसके बाद question number two is which program is use to store numerical data and how. हम कौन सा प्रोग्राम यूज़ करते हैं, उपयोग करते हैं स्टोर डाटा को इकट्ठा करके रखने के लिए, न्यूमेरिकल डेटा को। न्यूमेरिकल डेटा कौन से होते हैं? आपके कैलकुलेटिंग वाले, जिसमें आपके पास क्या होता है, वन टू काउंटिंग होती है, वो आपके पास क्या होता है, न्यूमेरिकल्स होते हैं। तो उन डेटा को इकट्ठा रखने के लिए हम किस चीज़ का, किस प्रोग्राम का यूज़ करते हैं? इसके आंसर में आप लिखोगे M S Excel is use to store and retrieve numerical data. M S Excel का यूज़ किया जाता है डेटा को स्टोर करने के लिए और उन्हें न्यूमेरिकल करने के लिए एंड उन्हें रिट्राइव करने के लिए, मतलब उन्हें जोड़ने घटाने के लिए। Excel is ideal for entering, calculating and analysing numerical data. Excel हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है किस चीज़ के लिए? एंटरिंग मतलब एंट्री करना, कैलकुलेटिंग मतलब जोड़ना घटाना, जिसमें और भी आते हैं वो चीज़, एंड एनालाइज करना मतलब मापना तोलना। इन सब चीज़ों के लिए हम किसका यूज़ करते हैं? हमारे एम एस एक्सेल का, मतलब माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का। Question number three is explain M S PowerPoint. Microsoft PowerPoint को आप एक्सप्लेन कीजिए, आप समझाइए। M S PowerPoint is presentation software program. M S और पावर पॉइंट क्या होता है? आपकी प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है। प्रेजेंटेशन का मतलब मैंने आपको ऑनलाइन क्लास में भी अच्छे से समझा दिया था और मैंने आपको इसे इसकी बना वीडियो बनाकर भी आपको भेजी हुई है। It is used to create a presentation by using pictures, chart, audio, video and animated special effects. हम प्रेजेंटेशन को किस तरह बनाते हैं, मतलब एम एस पावर पॉइंट में जो माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट है उसमें हम प्रेजेंटेशन किस तरह बनाते हैं, उसमें हम फोटोज़ भी डाल सकते हैं, म्यूज़िक भी डाल सकते हैं, वीडियो भी डाल सकते हैं, एनिमेटेड चीज़ें भी डाल सकते हैं इस तरह से भिन्न भिन्न चीज़ों को मिलाकर हम क्या बनाते हैं? प्रेजेंटेशन बनाते हैं। और प्रेजेंटेशन किसमें बनाई जाती है? एम एस पावर पॉइंट में मतलब माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में। आज हमने चैप्टर नंबर फोर के थ्री क्वेश्चन अच्छे से रीड कर लिए हैं। आप सभी बच्चों ने ये क्वेश्चन अच्छे से समझने हैं, अपनी नोटबुक पे लिखने हैं और इन्हें लर्न भी करना है। आज की क्लास में आपके लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.